अधिकतर सुबह की रोटी बच जाती है, जिसे दोबारा कोई खाना नहीं पसंद करता है, लेकिन ये ठंडी ठंडी रोटी से हम बना सकते हैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जिसे हर कोई मांग मांग कर खाएगा। इतना टेस्टी लगता है कि बच्चे इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
सबसे पहले हम रोल बनाने के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो आधी कटोरी हमने मलाई ले लिया है। दूध की ताज़ी ताज़ी सी मलाई उतार कर ले लें या एक दो दिन की रखी हुई मलाई भी यूज कर सकते हैं, लेकिन वो खट्टी नहीं होनी चाहिए। मलाई में एक चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये रबड़ी जैसी एकदम तैयार करना है, इसे अच्छे से मिला लेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और हम इसमें ढेर सारा फ्रूट्स डालेंगे। तो एक चम्मच चीनी हमने यूज किया क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठा इसे नहीं करना है। इसे अब हम एक बड़े बर्तन में डालेंगे क्योंकि सारे फ्रूट्स हमें इसी में मिलाने हैं। आपको जो जो भी फ्रूट्स खाना पसंद हो वो सारे डाल सकते हैं। एक बनाना को एकदम बारीक काट करके लिया है, एक अमरूद को एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके लिया है। थोड़े से अनार के दाने डालेंगे और एकदम बारीक कटा हुआ सेब डालेंगे। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। जो मलाई है ये सारे फ्रूट्स में अच्छे से मिल जानी चाहिए और ये क्रीमी फ्रूट्स तैयार है। ये स्टफिंग बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आप किसी भी रेसिपी में यूज कर सकते हैं, जैसे कि टोस्ट के ऊपर डालकर इसे खा सकते हैं। अब हम इसके रोल बनाएंगे। हमने सुबह की बची हुई रोटी ले लिया है और इस रोटी में अब हम लगाएंगे पीनट बटर। पीनट बटर कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये तो आपको पता ही है। इसे आपको जितना कम या ज़्यादा खाना पसंद हो उतना रोटी पे अच्छे से चारों तरफ फैलाते हुए लगा लें। आप चाहें तो सिंपल तरीके से इस रोटी पर ये फ्रूट्स डाल करके ऐसे भी इसे खा सकते हैं, लेकिन ये पीनट बटर लगा देने से इसका टेस्ट दो गुना हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और बच्चे ना इसे मांग मांग के खाते हैं और ये फ़ायदेमंद भी बहुत ही ज़्यादा है। तो आप दो काम कर सकते हैं, बच्चों को हेल्दी खिला भी सकते हैं और सुबह की बची हुई रोटी का भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसके ऊपर ये फ्रूट्स की स्टफिंग डालेंगे। खूब भर भर के डालें ताकि इसकी एक एक बाइट में ढेर सारा फ्रूट्स जाए और खाने में मज़ा आ जाए। इसको और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए चुटकी भर काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और चुटकी भर काला नमक डालेंगे। इससे टेस्ट दोगुना हो जाता है। तो अगर आपको काली मिर्च खाना पसंद है तो ज़रूर डाल लें, नहीं पसंद है तो ना डालें, इसे ऐसे ही खा सकते हैं। थोड़ा सा टमाटो केचप ऊपर से डाल देंगे जो कि इसके टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ा देगा। और लास्ट में डालेंगे कीवी। कीवी के छोटे-छोटे टुकड़े कर लें और ऊपर से डालें, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और टेस्टी भी बहुत ही ज़्यादा लगता है। आप चाहें तो फ्रूट्स के साथ भी इस कीवी को डाल करके मिला सकते हैं, अब रोटी को आप अपनी मनपसंद शेप में रोल कर लें, इसे एकदम रोल कर लें या इस तरीके से इसे फोल्ड कर लें या हाफ हाफ फोल्ड कर लें। आपको जैसी पसंद आए उस तरीके से इसे रख सकते हैं। आप चाहे तो इसमें फाइल पेपर भी लगा सकते हैं या इसे ऐसे ही पकड़ करके खाएं, बहुत ही लाजवाब लगती है। तो एक बार ये टेस्टी सी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। दोस्तों, आपको ये क्रीमी फ्रूट्स रोल की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी टेस्टी एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।